आज हम बात करने वाले हैं Amazon अप्लिकेशन में लॉग इन कैसे करें या फिर Amazon अप्लिकेशन में अपनी ID को लॉग इन कैसे करें तो इसके लिए Amazon अप को ओपन करिए अगर आपने Amazon अप को इंस्टॉल नहीं किया है तो Google Play Store से इंस्टॉल कर सकते हैं इंस्टॉल करने के बाद option आएगा Already a customer sign in तो Already a customer तो हम Amazon के पहले से customer है तो हमें अपनी ID लॉग इन करनी है जो कि पहले से हमने बना रखी है तो Sign in यानि कि Already a customer sign in वाले option पर किलिक करिए जैसे ही किलिक करेंगे यहाँ पर ऐसा इंटरफेस आएगा इमेल और फोन नंबर पर किलिक करिए अभ इहां पर अपना फून नंबर याँ फिर इमेल अयडिंड एंटरगर अगर आपका accounts phone नंबर से है तो फौन नमबर एंटर करेंगे, email ID से है, तो वो email ID एंटर करेंь, अगर दोनों से ही आपने अपना account बनाया है तो दोनों में से कोई एक चीज एंटर कर सकते हैं, हम एंटर करेंगे अपना phone number, phone number एंटर करके continue पर किलिक करें , थोड़ा सा वेट करिए, अब आपसे मांगेगा आपके अकाउंट का पासवर्ड, तो Amazon पासवर्ड पर किलिक करके पासवर्ड को एंटर करिए, अब हो सकता है आपको पासवर्ड याद नहीं होगा, तो Forgot पासवर्ड पर किलिक करिए, अब उसके बाद यहाँ पर आपका इन मबर आटोमाटिकली डिटक्ट कर लेगा, कंटीन्यू पर किलिक करिए, अब आपके नमबर पर OTP सैंड किया जाएगा, तो एंटर OTP पर किलिक करके, OTP एंटर करिए, उसके बाद continue करिए अब यहाँ पर enter new password पर click करके एक नया password बनाईए अपने Amazon account का password बनाने के बाद re-enter new password पर click करके फिर से password को enter करिए उसके बाद save changes पर click करिए थोड़ा सा wait करिए और यहाँ पर आपका Amazon account का password चेंज हो जाएगा और आपका account भी login हो चुका है तो इस type से login करें अपने Amazon account को वीडियो पसंदाई वीडियो को like करें और हमारे चैनल को subscribe जरूर करें